हेलो भाई, मैं हूँ गौरव और आज आपके सामने एक टॉपिक लेके आया हूँ, क्योंकि है ना मेरे किसी सब्सक्राइबर ने मुझे मैं कमेंट किया था कि भाई आप है ना एक बार टियागो को चेक करो, क्योंकि टियागो है ना इसके टक्कर की है। तो मैंने चेक किया टियागो में और इसमें थोड़ा सा compare करके देखा तो जो मुझे मेजर मेजर डिफरेंस दिखे ना चार पांच मैं वही बताऊंगा, ज्यादा आपका टाइम लूंगा नहीं। मेरे वीडियो पे बहुत ज्यादा प्यार दे रहा हूँ, उसके लिए thank you. तो अब बात आ जाती है पांच ऐसे डिफरेंस जो मैंने देखे हैं Tata Tiago से और ignis में, जो कि ignis को है ना बेटर दिखाते हैं, वो चीज मैं आज आपको दिखाऊंगा। पांच पॉइंट ही गिनवाऊंगा, ज्यादा नहीं गिनवाऊंगा, क्योंकि देखो ज्यादा टाइम आपके पास भी नहीं है, ज्यादा टाइम किसी के पास नहीं होता वीडियो देखने के लिए भी। बाकी मैं जल्दी से जल्दी आपको पांच पॉइंट बताता हूं। तो सबसे पहले पहले पॉइंट की शुरुआत कर लेता हूं। तो अगर मैं इसको उसके साथ में Tata Tiago के साथ में compare करता हूं तो सबसे मेजर जो डिफरेंस मुझे नजर आया वो इसमें और उसमें, इसमें फोर सिलेंडर इंजन है, उसमें थ्री सिलेंडर इंजन है। हालांकि है 1.2 लीटर का ही, बट इसमें जो कैबिन नॉइस है वो बिल्कुल ना के बराबर होती है। आइडल पे खड़ी होने के बाद भी गाड़ी में आपको महसूस तक नहीं होता कि स्टार्ट खड़ी है, जबकि उसमें थोड़ा बहुत रेव आपको फील हो जाता है क्योंकि वो थ्री सिलेंडर इंजन है। और इस थ्री सिलेंडर इंजन और फोर सिलेंडर इंजन में एक और फर्क है जिसको के लेके आपको ये लगेगा कि ये इंजन जो इनिशियल गियर पे जो पावर एंड पिकअप दिखाता है वो शायद इतना नहीं दिखा पाता है। सेकंड पॉइंट जो है वो कर लेता हूं मैं सर्विस की, कि अगर आप सर्विस के लिए जाते हो तो मैंने उस जो मेरा दोस्त था जिसकी टियागो थी, मैंने उससे बात करी थी। मैं कहा भाई सभी लोग कहते हैं कि सर्विस के लिए इनका अच्छा फीडबैक नहीं है, अच्छा फीडबैक नहीं है, तो उसने खुद से ही बता दिया, बोला भाई सर्विस के लिए सच में आपका अच्छा फीडबैक नहीं है, जो कि एक बहुत ही गलत बात है। और मेरे को जब मैं पुरानी गाड़ी ले रखी थी तो मैं पहले ही बहुत ज्यादा परेशान रहता था कि बार बार मैं मिस्त्री के पास जाना, कभी कुछ हो जाना, कभी कुछ हो जाना। तो इसलिए मैंने ये सोचा कि भाई एक गाड़ी लें जिसमें कि किसी भी टाइप की कोई दिक्कत ना हो, सर्विस रिलायबल हो, टाइम टू टाइम हो जाए, कंपनी की तरफ से एक अच्छा फीडबैक मिल जाए हमें, जिससे कि अगर हम जाते हैं तो थोड़ा सा एक कहते हैं ना कि इंटरेक्शन जो होता है कस्टमर के साथ में वो एक अच्छा कर दे, तो ये भी एक बहुत अच्छी बात होती है जिससे कस्टमर का सेटिस्फेक्शन होता है। और टाइमली आपका काम करके दे दे, जो कमिटमेंट आपके साथ में होती है वो भी आपको टाइम टू टाइम मिल जाए, तो इससे बढ़िया चीज कुछ नहीं होती, जो कि टाटा में आपको कहीं भी देखने को नहीं मिलेगी, जो इसमें देखने को मिल रही है। तो मैं तो यही कहता हूँ टाटा वालों को कि टाटा वालों प्लीज इस पे भी थोड़ा सा काम करो, इस चीज को लेके कि सर्विस को लेके आपका बड़ा ही नेगेटिव फीडबैक आ रहा है पब्लिक की तरफ से। अच्छा, तो अब मैं कर लेता हूँ तीसरे पॉइंट की बात, जिसमें कि मैं आपको कैबिन स्पेस की बात करता हूं। ठीक है, जल्दी जल्दी मैं आपको पॉइंट क्लियर करता हूं। इसमें तीसरा जो है कैबिन स्पेस है, जो कि दिखता भी ज्यादा है और होना भी ज्यादा चाहिए। तो वो अगर मैंने Tata Tiago के साथ में compare करा है तो उसमें क्या दिक्कत आई है कि उसमें कैबिन स्पेस थोड़ा सा कम लगता है मुझे और दिखता भी थोड़ा सा कम है, जबकि इसमें थोड़ा सा बॉक्सी टाइप लुक की होने की वजह से इसमें स्पेस है ना थोड़ा सा ज़्यादा भी लगता है, जहाँ आप बैठते हो, जैसे मेरी छह दो हाइट है तो मेरा हेडरूम अभी भी काफ़ी फ़र्क आ जाता है हेडरूम में। और स्पेस वाइज अगर मैं बैठता हूँ और पीछे की सीट रहती है, उसमें भी बहुत ज़्यादा फ़र्क आ जाता है, उस पर एक बंदा आराम से बैठ जाता है, ना ही घुटने टच कर। जबकि पीछे वाले बंदे का सर भी छत में टच नहीं करता है, जो कि एक बहुत अच्छी बात है। और मैं ये कहूँगा कि जो चीज़ है, वो चीज़ है जो आपको दिख रही है, क्योंकि Tata Tiago के साथ में आप लोगों ने बोला था बनाने के लिए, मैंने वो बनाई, तब ये डिफरेंस आए हैं, जो कि अगर मैं compare कर रहा हूँ tiago के साथ में इसको, तो tiago में और इसमें जो फ़र्क आ गया है, एक कैबिन स्पेस का भी ऐड हो गया है, जो कि एक बहुत ही बड़ी चीज़ है, ठीक है। उसके बाद में अगर मैं चौथे पॉइंट की तरफ़ चलता हूँ तो चौथे पॉइंट में आपका आ जाता है माइलेज कंसर्न। माइलेज कंसर्न क्या आ जाता है कि भाई आपको पता है कि मारुति की गाड़ी है तो मारुति तो मशहूर ही माइलेज की वजह से है, रिलायबल है, इसलिए मशहूर है। तो मारुति की माइलेज तो मारुति के मेरे पास ऑप्शन बहुत सारे थे, जैसे कि मैं वैगनार के लिए कल आपकी वीडियो देख ली, कल आपने मेरी वीडियो, ठीक है, वैगनार भी थी, स्विफ्ट भी थी, बलेनो भी थी, लेकिन यार बजट के हिसाब से और जिस हिसाब से जो ये माइलेज पेश कर रही है, हालाँकि माइलेज उनकी भी अच्छी है, बट पर्सनली मैं बताऊँ तो मेरे को है ना वो दोनों पसंद नहीं थी, ठीक है, बलेनो और स्विफ्ट पसंद नहीं थी, क्योंकि इनकी बिल्ड क्वालिटी काफी ज्यादा हल्की है इससे। तो मुझे बहुत चीजें देख के और बहुत चीजों के साथ compare करके इस गाड़ी को मैंने चूज करा, जो कि शायद कहीं ना कहीं मेरे लिए एक बहुत ही बेटर एक ऑप्शन साबित हुई है। अभी माइलेज की बात कर लेते हैं, तो मैंने इसकी माइलेज जो निकाली है सिटी में वो 19-20 तक की माइलेज ये बहुत आराम से दे देती है, जबकि थोड़ा सा हार्ड ड्राइव करते हैं, रफ ड्राइव करते हैं, तो उस टाइम पे जो माइलेज देती है वो लगभग 16, 17, 18 तक देती है। तो मैं आपको इसका एक जीता जागता एग्जांपल दिखा दूँगा कि कल मैंने ये गाड़ी चलाई तो उसमें 17.1 की के एम पी एल की माइलेज आई, जो कि और हमारे यहाँ के रोड भी थोड़े से ऐसे ही है जिसमें पहला दूसरा पहला दूसरा सिटी जैसे होते हैं ना, ऐसे चलता रहता है। तो ये भी एक आ गया है। अब मैं पाँचवें पॉइंट की बात कर लेता हूँ। पाँचवें पॉइंट में जो है इसका मेन अट्रैक्शन का रीजन है जो कि ignis का है, वो आप सभी को पता है, मैं बार बार बताता भी आया हूँ कि इसका ग्राउंड क्लियरेंस, जितना ग्राउंड क्लियरेंस इसका है उतना ग्राउंड क्लियरेंस इसके compare में और इस सेगमेंट में किसी भी गाड़ी का नहीं है। मैंने ये चीज खूब अच्छे से चेक की है, ठीक है। 165, 170 तक लास्ट हो सकता है, बट 180 mm का ग्राउंड क्लियरेंस इस सेगमेंट के अंदर आपको कभी भी नहीं देखने को मिला होगा, ठीक है। और इसको अगर मैं Tata Tiago के साथ compare करता हूं तो उसमें और इसमें तो बहुत फर्क हो जाता है, जबकि वो गाड़ी कई जगह लग भी जाती है। और मैंने उसके साथ में इसको चला के देखा, जहां से वो लग गई वहां से ये बहुत प्यार से निकली है। तो ये भी एक बहुत अच्छी बात है मेरी ignis के लिए, जो कि बहुत ही प्यारी है, ठीक है। इसके बहुत सारे एडवांटेज है। मैंने खरीद के, मैं आज तक ये सोचता हूँ कि मैंने कभी फील नहीं किया कि मैंने ignis लेके कोई गलती कर दी हो, ना ही इसने मुझे फील कराया, क्योंकि चलने में आज तक मैं आपको दिखाऊं ये कितनी चल चुकी है, तो ये चल चुकी है आपकी ये देखिए, चौवालीस सौ इक्कीस। अभी बहुत जल्दी ना इसकी सेकंड सर्विस का भी एक वीडियो आपके साथ में शेयर करूँगा, जो कि आप देखना कि सेकंड सर्विस पे एक्चुअली होता क्या क्या है, वो क्या क्या बताते हैं। तो ये देख लो आप, मैंने ये ये गाड़ी चला ली और मेरे को आज तक कोई भी दिक्कत नहीं है। आपको वीडियो देख के कैसा लगा और ये पॉइंट क्या जेन्युइन रियल आपको लगे या नहीं लगे, या फिर ये पॉइंट से मैं भी शायद आपको हेल्प कर दूँ कि आप ignis परचेज करो या Tata Tiago पे जाओ, क्योंकि कुछ लोगों ने मुझे कमेंट करके बताया था। तो वीडियो आपको कैसी लगी? वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you so much.